नमस्कार कैसे बतला जाता है धर्म जब आप किसी दूसरे धर्म में होते हो तो वह जब वह धर्म छोड़के दूसरे धर्म में आते होना तो उसके क्या प्रक्रिया होती है इसके बारे में अपन जानेगे और अभी हाले में वसीम रिजवी इन्होंने मुस्लिम धर्म छोड़ कर हिंदु धर्म अपनाया तो इसके लिए इन्होंने क्या प्रक्रिया अपनाई और अभी हाले मेडिया में ये खुब चर्चा में रहे थे ये उत्तर प्रदेश के सिया सेंटर वक्त बोर्ड के पूर अध्यक्स भी रच चुके हैं और जब ये मुस्लिम धर्म छोड़कर हिं दो दर्म साथ है एंगे फिए में वाद विवाद और बहोती चर्चम रहे तो आखिर क्या प्रक्रिया है जब आप किसी दraalım को छोड़ कर दूसरे दरम आंगा तरुके सबसे पहले एक एपिडेविट तैयार करना पड़ता है इसमें अपना बदला हुआ नाम बदला हुआ धर्म और अड्रेस लिखना होता है इसमें एक अड्रेस पूप भी अटेश करना होता है और परचान पत्र भी देना होता है और इसे नोटेरी अटेश्टेट करवाया जाता है इसके बाद क्या करना होता है फिर किसी राष्टिय देनिक अकबार में से अपना धर्म पड़िवर्तन की जानकेरी का विज्यापन प बदल कर ये नाम लख़दीया है इसके बाद सरकारी तोर पर इसे गजट अपिस में आप आवेधन करना होता है जो जिल्ला वहाँधन करना होता है और जब आवेदर आप करते हो तो आवेदर की प्रक्रिया में कम से कम साथ दिन इसमें लगते हैं कि धर्म को बदलते हैं तो उसमें जो गवर्मेंट की प्रक्रिया हैं कम से कम साथ दिन लगते हैं इसके बाद कानूनी तोर पर धर्म बदल जाता है इसके बाद जो कानूनी तोर पर ज हैं तो मुख की रूप से दो तरीके होते हैं एक तो कानुनी तोर पर दर्म बदलना एक किसी धर्म इस्तर पर जाकर दर्म बदलना